हाँ जी, नमस्कार जी भाई सभी को। आज हम बात करने जा रहे हैं जी TAFE 900 Di के बारे में। कई भाइयों ने पूछा था कि ये ट्रैक्टर भाई जी बंद क्यों हो गया, इसका क्या कारण है और इसके पार्ट्स अभी मिलेंगे या नहीं, यानी कि ये ट्रैक्टर सेकंड हैंड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, और थोड़ी बहुत इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में आज की वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ। हाँ जी, सबसे पहले तो ये बताने जा रहा हूँ कि इस ट्रैक्टर में जो इंजन है जी वो है जी चार सिलेंडर इंजन है जी। इसमें Inline Pump इसमें लगा हुआ है जी और साठ एच पी कैटेगरी में ये इंजन आता है जी। तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस सी सी का इंजन है जी। और कई वेबसाइट्स के मुताबिक इसकी जो सीसी है वो तैंतीस सौ सीसी बताई गई है और छप्पन से साठ एच पी कैटेगरी में इसे रखा गया है। सो काफ़ी पावरफुल ट्रैक्टर है जी और 2010 में काफ़ी अपडेटेड MASSEY की तरफ से ये मॉडल था और पूरा डीलक्स मीटर था, ये देख सकते हैं आप। और जो फ्रंट लाइट लाइट्स के लिए ये स्विच दिया गया था, ये मारुति टाइप स्विच दिया गया था इंडिकेटर के लिए और फ्रंट लाइट्स के लिए। और इसमें आठ फॉरवर्ड स्पीड्स और दो रिवर्स स्पीड्स थी और इसमें सस्पेंडल पैडल दिए गए थे, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो में। और जो रेयर हिस्सा था जी इसका प्लेनेटरी ड्राइव दिया गया था, जो आजकल MASSEY पचानवे सौ, दो सौ इक्यालीस, बवंजा पंताली प्लेनेटरी ड्राइव इन सब ट्रैक्टर में जो आ रहा है वो सेम हिस्सा था जी इसमें। और काफ़ी हैवी हिस्सा था और लिफ्टिंग कैपेसिटी इसकी बीस सौ पचास के जी की थी। ये देख सकते हैं आप, हिच सिस्टम वगैरह आप सारा देख सकते हैं। और हाँ जी, नेक्स्ट हम बात करते हैं जी इसके लिफ्टिंग लेवर्स की। सो सबसे पहले ये इसका लिफ्ट लॉक था जी और इसमें थ्री तीन टाइप के कंट्रोल थे, ये लिफ्ट को स्लो करने के लिए, और ये दोनों लेवर इंटरलिंक्ड थे, ये बाकी में से थोड़ी डिफरेंट लिफ्ट थी। और इंजन देख सकते हैं जी, इसका था सिम्पसन टी थ्री एस चार सौ तैंतीस। नेक्स्ट जो इसके प्रेशर स्टीयरिंग थे, जो छोटे छोटे दोनों तरफ दो सिलेंडर दिए गए थे, ये देख सकते हैं आप। और ये पार्किंग ब्रेक का लीवर है जी, और पीटीओ के इसके पाँच सौ चालीस एट the rate सतारह सौ नब्बे आर पी एम थे। और फ्रंट टायर की अगर हम बात करें तो ये नौ जीरो सोलह के मैंने खुद डाल रखे हैं, लेकिन इसमें कंपनी की तरफ से सात पचास सोलह के आते हैं। हाँ जी, ये ट्रैक्टर 2010-11 में डिसकंटिन्यू कर दिया गया था। इसका कारण ये था कि सरकार ने नए पोल्यूशन नॉर्म्स बनाए थे, जिसके अकॉर्डिंग साठ एच पी के कैटेगरी के ट्रैक्टर में टर्बो और रोटरी पंप ज़रूरी कर दिया गया था। और इसमें रेयर टायर जो हैं जी सोलह नौ तीस के मैंने खुद डाल रखे हैं, लेकिन कंपनी की तरफ से इसमें सोलह नौ अट्ठाईस के आते थे। इसके बारे में जो वीडियो है कैसे अपडेट किए टायर, वो ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे डाल रखी है, वहाँ से आप लिंक में देख सकते हैं।
और रही बात इसके पार्ट्स की, तो पार्ट्स इसके ऑर्डर पे मिल जाते हैं। ये ट्रैक्टर आज भी नया बन के एक्सपोर्ट होता है, लेकिन इंडिया में नहीं दिया जाता। आप किसी भी नियरेस्ट एजेंसी से इसकी किसी भी पार्ट का ऑर्डर करके प्राप्त कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी, एक और छोटी सी बात, ये ट्रैक्टर गजराज के नाम से काफ़ी फेमस था और बाद में इसका अपडेटेड वर्जन आ गया था जी जी फोर, जो इस वीडियो में मैंने दिखाया है जी आपको। हाँ जी, वीडियो में जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना जी और चैनल को सब्सक्राइब करना जी। आप सबका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जी।